हेलो गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो ये देखिए, हम आज का जो ब्लॉग है ना बेहद ख़ास है, क्योंकि आज है खरना का दिन और हमारी जो यहाँ पे झाड़ू और पोछा थी वो बिल्कुल कंप्लीट हो रही थी। सुबह सुबह हम भिड़ चुके थे काम करने के लिए और ये देखिए इतना जल्दी जल्दी कर रहे थे ना कि टाइम भी नहीं था और इस दिन तो काफ़ी ज़्यादा काम होता है। और मुझे ये बात बिल्कुल आपको बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप लोग ना ये सारे बात से बिल्कुल वाकिफ़ होंगे। और ये देखिए ठंड कुछ ज़्यादा थी, उसके बाद बाहर काम करने के बाद हम अंदर गलियारी में पोछा लगा रहे थे जल्दी जल्दी। और यहाँ पे पोछा लगाते लगाते ना ठंड बहुत ज़्यादा लग रही थी, बट क्या करें, काम तो काम होता है और वैसे भी कोई काम हमें करने तो देते नहीं हैं, तो हम सोचे क्यों ना हम फटाफट से ये काम कर ही लेते हैं। दूसरी तरफ उसी दिन यहाँ पर दरवाज़ा भी आ चुका था, क्योंकि ये दरवाज़ा ना बाहर गेट के बाहर लगाना था। आपने देखा होगा अभी यहाँ पर एक ऐसा कलर का गेट है जहाँ पर वो थोड़ा ख़राब हो रहा था, तो ये देखिए सारे कोई मिल के कैसे गेट को निकाल रहे थे। उसी दिन इतने सारे काम आ गए कि मैं क्या बताऊँ, बहुत सारे काम होते हैं, कैसे कैसे क्या करना है समझ में ही नहीं आता है। तो फाइनली ये है हमारा बाहर का गेट। वाओ कितना खूबसूरत है, मानो ऐसा लग रहा है कि राजा महाराजा का गेट होता है ना, उसी प्रकार से है। तो ये देखिए सब कोई मिलकर उस गेट को अंदर करने में लगे हुए थे और इतने लोग से ना भी नहीं टंगा रहा था क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वज़न था। और इस साइड में आप देख रहे हैं जहाँ पे मम्मी खड़ी है, इस साइड में लगाना था क्योंकि जो दरवाजे पहले थे ना वो पुराने हो चुके थे। तो फिर यहाँ पे पैर रंगाने का जो एक रस्म होता है, जो यहाँ पे नाई लोग आकर रंगते हैं, तो एक हमारी बगल की ही एक आंटी है, वो आकर ना इनके पैर को कलर कर रही थी, क्योंकि छठ ये किए हुए थे इसलिए इनके पैर को लगा रहे थे। मुझे ना अच्छा लग रहा था देखने में, मैं सोची कि मैं भी लगवा ही लेती हूँ। तो ये देखिए कितना सुंदर इनके पैरों का डिज़ाइन हो चुका है, बन चुका है और ये एकदम बिल्कुल लग रहे हैं कि ये बिल्कुल ही एक लड़की ही है, अच्छा भी लगा। उसके बाद गिन्नी भी पीछे नहीं हो रहने वाली थी, ये देखिए गिन्नी भी आ गई ये पैर में अपना कलर लगवाने के लिए। उसके बाद देखिए कैसे कह रही है मुझे और लगा दीजिए, और कितना इसको अच्छा लगता है। उसके बाद मम्मा बैठ गई थी लगाने के लिए। और ये हमारे घर तरफ का ना बहुत बड़ा रस्म होता है ना कि जिस दिन मतलब घर में आपको पूजा पाठ होता है ना, तो नाई लोग आती हैं, मतलब ठकुराइन बोल सकते हैं आप इन्हें, और आकर पैरों को यहाँ नेल वगैरह कट करती हैं, उसके बाद लगाती हैं।
तो सभी को यहाँ पे कलर करवा रहे थे पैर में, तो सोचे हम कि हम पीछे क्यों रहते हैं भाई, हम भी आकर थोड़ा लगवा ही लेते हैं। और मुझे ना ये वाला कलर काफ़ी ज़्यादा पसंद है, आप लोग देख सकते हो कितना ज़्यादा मैं अच्छे से तैयार वार होकर बैठ गई थी आंटी से कलर लगवाने के लिए। और मैं आपको दिखा भी रही थी कि देखिए कितना सुंदर लग रहा है। उसके बाद आप ये देख रहे हो ना, ये शाम का ब्लॉग है। मम्मा जा रही थी तैयार होकर जाने के लिए और हम दूसरी तरफ लकड़ियाँ इकट्ठा कर रहे थे क्योंकि खरना के लिए सारे सामग्री तैयार करनी थी ना। और गाइज़ आप लोगों ने मामा को लेकर कुछ नहीं बोला क्योंकि मेरी मम्मा कैसी लग रही है। इनफैक्ट मेरी मम्मा बहुत ही प्यारी हैं, ऐसी भी अच्छी लगती हैं। और ये देखिए मेरे बाल कैसे दिख रहे हैं, मैंने अपना आईना में देखा भी नहीं था, जैसी थी मैं वैसी ही यहाँ पे बाहर निकल गई थी। उसके बाद सभी को यहाँ पर जा रहे थे, कितना अच्छा लगता है ना घाट पे जाइए और घाट को जाकर जगाना पड़ता है। फिर यहाँ पे दीदी बाहर नहीं गई थी क्योंकि घर पे भी तैयारी करना था, तो दीदी घर पे ही नहा धोवा ले क्योंकि खरना का दिन था उस दिन। और उसके बाद दीदी को फिर हम यहाँ पे सिंदूर दे रहे थे। फिर दीदी को बोले दीदी आप नहा धोवा लो, उसके बाद आप अपना तैयारी करना पूजा का, और फिर मम्मा आ जाएगी, फिर मम्मा भी साथ में पूजा वूजा कर लेगी। तो उसके बाद दीदी छत पे ही कर रही थी और ऐसे नेक्स्ट डे जाएंगे हम लोग, लेकिन अभी ये दीदी खरना के दिन नहीं गई। उसके बाद मैं जाकर दीदी को कुछ सामान दे रही थी, फिर दीदी जाकर तुलसी जी में फिर जल वगैरह डाले। ऐसी परंपरा होती है हमारे घर तरफ, और आपके घर तरफ कैसी होती है प्लीज़ आप मुझे कमेंट कर सकते हो, क्योंकि मुझे इतने प्यारे प्यारे व्यूअर्स का कमेंट आया ना, मुझे बहुत अच्छा लगा। Thank you so much दिल से जो आप मुझे इस प्रकार से हमेशा सपोर्ट करती हैं, और प्लीज़ हमेशा सपोर्ट करते रहिए। और जिनको लगता है कि मैं फ़ालतू बोलती हूँ, उनकी अपनी अपनी सोच है, उनकी सोच में मैं पाबंदी तो नहीं लगा सकती हूँ ना, कोई बात नहीं। यदि मेरी वीडियोज़ में कमी है तब तो वो मुझे बोल रही हैं, मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लग रहा है। सो यहाँ पे देखिए ये भी नहा धोवा लिए थे और छठ ये किए हैं, मैं नहीं की हूँ क्योंकि छोटा बेबी है, हमसे हो भी नहीं पाएगा, इसीलिए ये हर साल ये छठ करते ही हैं। पिछले साल कुछ कारण से नहीं कर पाए थे। और ये देखिए ये यहीं पे छत पे ही अर्घ दे रहे थे। उसके बाद क्योंकि मम्मा नहीं बोली जाने के लिए, बोली कि नेक्स्ट डे तो जाना ही है तो क्या ज़रूरी है, तो आप दोनों ना घर पे, तो दीदी भी घर पे ही की थी और उसके बाद ये भी घर पे ही किए। और ये देखिए दीदी यहाँ तैयारियाँ करना शुरू कर दी खरना के लिए। और जो हमारे घर की जो ये परंपरा होती है ना, मतलब परंपरा क्या ऐसे सभी घरों में होता होगा। तो दीदी यहाँ पे भिड़ चुके थे, खरना का जो होता है वो तैयारी कर रही थी, तब तक मम्मा भी आ जाती। और ये देखिए खड़ा होकर ये वीडियो ले रहे थे, इन्हें बड़ा मज़ा आता है ये सब देखने में। और दीदी भी यहाँ पे भिड़ी हुई थी।
और हाँ गाइस, आप लोग प्लीज़ मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा मायका कैसा लगता है। तो फाइनली खरना के लिए जो था बिल्कुल खीर सारे चीज़ तैयार हो चुके थे और मेरे घर तीन लोग कर रहे हैं। तो ये देखिए मम्मा भी यहाँ पर बैठ चुकी थी, सेब केला सब चीज़ निकाल रही थी खरना के लिए। एक हमारे घर तरफ जो मैं बोलूँ ना, ये तो परंपरा है और मुझे ना यहाँ आने के बाद इतना अच्छा लगता है ना, माँ बहुत प्यार से सारे चीज़ को कवर करती है। पता नहीं मम्मा के संस्कार हम अच्छे से कर पाएंगे कि नहीं, क्योंकि मम्मा के संस्कार को ही देख के हम लोग सीखते हैं। तो मम्मा लोग का खरना हो चुका था। उसके बाद मम्मी ना पूरी फैमिलीज़ को यहाँ पे बुला रही थी। ये देखिए मम्मा प्रसाद भी दे रही हैं। तो पहले पापा यहाँ पर आकर प्रणाम वगैरह किए, फिर पापा भी यहाँ पर आकर बैठ गए। फिर ये देखिए मेरे लोहरदगा वाले जीजू भी हैं, यहाँ पे प्रणाम किए। उसके बाद ये भी बैठे। हमारे घर तरफ की ये बहुत ही बड़ी परंपरा है कि सबको यहाँ पर बैठ कर प्रसाद खाते हैं। उसके बाद दीदी भी यहाँ पे खड़ी थी। फिर यहाँ पर आके हम भी प्रणाम वगैरह किए, क्योंकि हमारे घर की परंपरा हम कभी भूल भी नहीं सकते हैं। I think आप सब भी ऐसे ही करते होंगे। तो यहाँ पे छोटा भाई भी आ चुका था और हमारे प्यारे प्यारे दोनों बच्चे भी आ चुके थे। और डुगू ना अभी सो गया था, एंड टाइम पे डुगू सो गया था, बट फिर भी डुगू बाद में खाया था। बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, मैं आपको नेक्स्ट में लास्ट में दिखा दूँगी। तो ये देखिए मम्मा सबके लिए प्रसादी दे दी और प्रसाद को हम लोग गोड़ लगकर यहाँ पे खा रहे थे। तो आप सब भी आ जाइए हमारे साथ छठ पूजा की प्रसाद खाने के लिए खरना का दिन। I hope guys आपको आज का यह ब्लॉग ना पसंद आया होगा। पसंद ना भी आया ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पे नए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बगल में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि जैसे ही बेल आइकन प्रेस कीजिएगा नोटिफिकेशन आपके तक पहुंच पाए और मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं आप सबसे पहले देखें। सो ये देखिए खरना के प्रसादी हमारे घर तरफ, मतलब हम लोग सबके तरफ चल रहा था। और जिनके घर में जो मेरे वीडियो को देखते होंगे उनके घर में शायद छठ हुआ होगा तो वो लोग तो प्रसाद खा लिए होंगे, लेकिन जिनके घर छठ नहीं हुआ है वो सभी मेरे घर इनवाइट हैं छठ पूजा में प्रसाद खाने के लिए। मैं ना निमंत्रण पहले ही आपको भेज रही हूँ, ये निमंत्रण का प्लीज़ मुझे रिप्लाई दीजिएगा। और ये देखिए बाबू को केला बिल्कुल पसंद नहीं है। और ये देखिए हमारे डुग्गू भी उठ चुके थे, ये पीछे क्यों रहेंगे नानी के गोद में। फिर उसके बाद मैं डुग्गू को यहाँ पे खिला रही थी और ये देखिए कैसे खाए जा रहे हैं। उसके बाद जब हमारे घर में पूजा पाठ सबके घर के लोग खा लिए ना, तो उसके बाद मम्मा और मैं चले गई बाहर, जिनके घर नहीं हुआ है उनको बांटने के लिए। और ये देख कितना गरम गरम खीर है, वैसे ही मैं कपड़े में लपेट कर चप्पल पहनकर हम माँ दोनों निकल चुके थे, क्योंकि हमारे घर तो प्रसाद हो चुका था, तो प्रसाद सबको देना ही बहुत ज़रूरी है ना गाइस।
तो गाइस बहुत अच्छा लगा, आई होप आपको भी अच्छा लगा होगा। और वहीं मेरे सबसे प्यारे फर्स्ट कमेंट करने वाले हैं कूल बॉय, सेकंड कमेंट है अंशु प्रिया और थर्ड कमेंट करने वाले हैं हैपजी इशाक। तो फिर मिलती हूँ ऐसे ही न्यू ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।